दोस्तों, आज की इतने टेक्नोलोजी वाले टाइम में, 21st century का सबसे बड़ा invention बिटकोईन है लेकिन क्या आपको पता है कि 2010 में, 41 डॉलर्स के 2 पीजा ओर्डर करने के लिए एक महान ग्यानी आदमी ने 10,000 बिटकोईन पीजा के लिए उड़ा दिये लेकिन उस आदमी को ये नहीं पता था कि एक दिन इसी बिटकोईन की कीमत 2021 में 314 मिलियन डॉलर्स होने वाली है उसको ये बिल्कुल भी आइडिया नहीं था जिस टाइम उसने बिटकोईन खरी दे थे, उस टाइम उसकी वेल्यू 80 डॉलर्स थी और सिर्फ लाँच होने के 14 साल के अंदर ही बिटकोईन की कीमत सोने से भी ज़्यादा हो गई और गाइस क्या आपको पता है कि कोई भी कंट्री इन दमाकेदार बिटकोईन को क्यों बैन नहीं कर सकती और कोई भी आखिर इसमें कितनी भी ताकत लगा ले इसमें कोई जोलजाल नहीं कर सकता यानि कि बिटकोईन को कोई भी हिला नहीं सकता इसलिए फ्रेंड्स आज के इस बिटकोईन स्पेशल वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पाँच बिटकोईन के सूपर डूपर फैक्ट के बारे में चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं बिटकोईन इस लीगल क्या आपको पता है कि कोई भी कंट्री कितना भी क्रिप्टो करेंसी को बैन करने के लिए ट्राइ कर ले पर ये इल्लीगल है ये बात समविधान में भी लिखी हुई है दोस्तों इंडिया में ये करनसी यूज ये नहीं होती है लेकिन अमेरिका, अस्ट्रेलिया और जापान जैसे देशों में बिटकोईन प्राइमिरी सोर्स आफ ट्रेड बन चुका है यानि कि ये करनसी रोज मर्रा की जिन्दगी में काम आती है और लोगों को अब इसकी आदत सी पढ़ चुकी है फिर भी क्या कई सारे देशों ने बिटकोईन को बैन किया है धरसल मैं आपको बदा दू ये सिर्फ अफवा है और बिटकोईन यही तो है इसमें person to person transactions होता है कंट्री इस पर कभी बैन भी लगा देती है जैसे कि RBI ने बिटकोईन पर 2018 में access denied कराया था मतलब कि वो कंट्री अपने खुद की consequences के विरुध ही जा रही है यानि कि बिटकोईन पर बैन illegal है और फिर इंडिया में 2020 में बिटकोईन officially अपनाया गया और अब पूरे देश में specially इंडिया में बिटकोईन का जोरो शोरो से trade होता है आखिर कैसे बिटकोईन launch हुआ था जिस time यह launch हुआ था उसकी value 0.058 रुपीस थी मतलब कि 50 पैसेज ही भी कम और आज एक बिटकोईन की value almost 23 lakhs है सोचो गर आपने इतने सस्ते दाम में ये बिटकोईन ले लिया होता तो आज आप करोड़ पती बन गए होते और फ्रेंट्स बिटकोईन आज सबसे बड़ी क्रिप्टोकरंसी बन चुकी है इसकी price की hikes सारे आस्मानों को भी पार कर चुकी है क्योंकि इसकी demand बहुत ज़ादा बढ़ती जा रही है और अभी तक 21 मिलियन बिटकोईन का creation हो चुका है और वो कौन सा अदमिधा जिसने बिटकोईन कूड़े में फेक दिये और उसका नाम James Howells है जब इससे पूछा गया तो उसने बोला कि इसने गलती से बाइ मिस्टेक जिस हार्ड्राव में वो बिटकोईन थे उस हार्ड्राव को फेक दिया बहुत ही चौकाने वाली बात है ये दोस्तो अब आप लोग सोच रहे होगे कि बिटकोईन हैक भी तो हो सकता है लेकिन सिर्फ आपके सपनों में ये सिस्टम ब्लॉक्चेन टेक्नालोजी यूज़ करती है जिसमें जबी भी कोई बिटकोईन का ट्रांजेक्शन होता है वो चीज सिर्फ आपके और सामने वाले के सिस्टम में ही बलकि जितने भी लोग दुनिया भर में बिटकोईन यूज़ करते हैं उन सब के पासे इसकी ट्रांजेक्शन आजाती है और अगर कोई हैकर है भी उसको मैनुली हर एक के पीसी में जाकर ये चीज निकालनी पड़ेगी जो कि पूरी तरह से इंपॉसिबल है यूज ओफ बिटकोईन इन इंडिया कि आखिर क्यों बिटकोईन का इस्तमाल इंडिया में बहुत कम किया जाता है आमीं दूसरे देशों के मकाबले इंडिया में बहुत कम यूज होता है किया जाता है पर ट्रेडिंग और इंवेस्मेंट के लिए ही अभी तक इस चीज़ का इस्तंबाल शायद ही किसी ने regular day to day life में किया हो 100% नहीं किया होगा क्योंकि इंडिया में बिटकोईन पर लोगों का ट्रस्ट अभी तक इतना build-up नहीं हुआ है ट्रस्ट बिल्ड होने के लिए टाइम लगता है लेकिन ये ट्रस्ट बागी के foreign countries में already build हो चुका है और इतना जादा build हो चुका है कि normally bitcoin का इस्तमाल करते हैं ट्रेडिंग के लिए normal transactions के लिए पावर अफ बिटकोईन क्या आपको पता है जितनी energy बिटकोईन के business को कुल मिलाकर लगती है उतने में 10 लाग flights उड़ जाएंगे और friends, bitcoin mining इतना बड़ा business है कि इसमें 2.5 million लोगों के घर रोशन करने जितनी power होती है और इसमें सब बड़े-बड़े computers लगे होते हैं जो कि बहुत power खाते हैं और तो आर कुछ experts का ये भी कहना है जो bitcoin का network है वो इतना ज़्यादा vast है कि बहुत ज़्यादा power लगती है I know आप इस सोच रहे होंगे कि इसमें कौन सी खास बात है लेकिन बात तो अब ये है ना कि 500 super computers की computer power को भी आप मिला लो कुछ इसके around होगी क्यों चौक गया राइट ऐसे ही amazing facts को जानने के लिए हमारे चानल सब्सक्राइब ज़रूर करें जिससे आनिवली interesting videos आप तक पहुंच सके